हेलो दोस्तों, आप सभी लोग एंड्रॉयड मोबाइल का यूज़ करते हैं और आज की डेट में सभी लोग अपने डॉक्यूमेंट्स भी लगभग मोबाइल के अंदर रखते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि आप गूगल का एक प्रोडक्ट है और उस प्रोडक्ट का नाम है google drive. इस ड्राइव का आप कैसे यूज़ करेंगे, फिफ्टीन जी बी तक का आपको स्पेस मिलेगा और उसका प्रॉपर यूज़ कैसे करेंगे। बहुत सारे लोगों को google drive का यूज़ करना पता तो है, लेकिन सारे फीचर नहीं पता है। अगर आपको सारे फीचर पता हो जाएंगे कि google drive के अंदर इतने सारे फीचर हैं, तो फिर आपको लगेगा कि google drive हमारे कंप्यूटर पे या हमारे मोबाइल पे होना ही चाहिए। फिर आप उसके अंदर अपने घर के डॉक्यूमेंट्स, अपने सारे बिल्स और जितना भी है फैमिली फोटोग्राफ जो भी है वहाँ रख सकते हैं। और प्लस क्या कर सकते हैं और भी उसके अंदर जो फीचर्स हैं सारे के सारे मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ले चलते हैं आपको अपनी मोबाइल के स्क्रीन पर और वहाँ पर पूरा शो करते हैं कि कैसे इस वर्क को हम करेंगे।
google drive को स्टार्ट करने के लिए हम अपने मोबाइल पर प्ले स्टोर में क्लिक करेंगे और प्ले स्टोर में क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे लिखना होगा google drive. वैसे तो सभी मोबाइल में आजकल google drive इंस्टॉल्ड आता है, लेकिन अगर नहीं आता है तो यहाँ से आप google drive पे जा कर के उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर वो इंस्टॉल है तो यहीं पर से आप इसे ओपन कर सकते हैं और नहीं तो आप इसको क्रोम ब्राउज़र में जा कर के वहाँ से भी इसको ओपन कर सकते हैं। google drive खुलने के बाद आपकी स्क्रीन कुछ इस तरीके से आएगी, जहाँ पर लिखा होगा माई ड्राइव, इधर लिखा होगा कंप्यूटर, और जिस भी जीमेल आईडी से आपने अपने मोबाइल को एक्टिवेट कर रखा होगा वही जीमेल आईडी से आपका google drive खुल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर तीन एरोज़, तीन लाइनें ऊपर दी हुई हैं, इन तीन लाइंस पर जब हम क्लिक करते हैं तो हमें google drive दिखाता है कुछ इस तरीके की चीज़ें, जहाँ पर यह कह रहा है कि ज़ीरो परसेंट आपकी ड्राइव अभी फुल है, मतलब अभी कुछ भी नहीं है इसके अंदर या लगभग ना के बराबर है। अभी हम क्या करते हैं, हम सेटिंग्स पर जाते हैं यहाँ पर, और सेटिंग्स पर जा कर के हम देख सकते हैं कि google drive ने हमें फिफ्टीन जी बी का स्पेस दिया हुआ है। और अपग्रेड स्टोरेज, अगर हमें कुछ इसको अपग्रेड करना है तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, जिसके लिए गूगल आपसे कुछ चार्ज ले सकता है।
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो नीचे लाल बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस मिल सकें सबसे पहले।
इसके अलावा बैकअप एंड रीसेट का भी ऑप्शन है यहाँ पर कि आप कुछ अगर बैकअप लेना चाहें, डिवाइस का बैकअप लेना चाहें तो आप यहाँ से ले सकते हैं। अब हम लोग यहाँ से वापस चलते हैं और यहीं पर वापस आ जाते हैं। अब इसके बाद हमें दिखता है यहाँ पर माई ड्राइव, और इसके अंदर एक फ़ाइल मैंने ऑलरेडी डाल रखी है। अगर आप इसके अलावा कुछ भी फाइल अपलोड करना चाहते हैं इसके अंदर, जैसा कि मैं बताना चाहता हूँ, अगर हम अपने घर के बिल्स जैसे इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स, वाटर के बिल्स या कोई भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स इसके अंदर रखना चाहें या फैमिली के फ़ोटोग्राफ्स रखना चाहें तो हम इसके अंदर रख सकते हैं। लेकिन अगर सारे हम एक साथ रखेंगे तो सब आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, फोल्डर्स क्रिएट कर लेते हैं। जैसे रियल लाइफ में हम लोग सब सामान को रखने के लिए अलग-अलग शेल्फ बनाते हैं। हम इस प्लस पे क्लिक करते हैं जो नीचे प्लस दिया हुआ है, और प्लस पे क्लिक करने के बाद वो हमें ऑप्शन दिखा रहा है कि आपको क्या करना है, यहाँ पर फोल्डर बनाना है या अपलोड करना है या स्कैन करना है।
सबसे पहले मैं बताऊंगा कि फ़ोल्डर क्रिएट करना है और इस फोल्डर का नाम मैं लिख देता हूँ इलेक्ट्रिसिटी, कुछ ऐसे लिख देता हूँ इलेक्ट्रिसिटी, और क्रिएट पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक फ़ोल्डर इलेक्ट्रिसिटी नाम से बनकर आ चुका है।
अब इसके बाद अगर हम चाहें तो एक वाटर के नाम से भी एक फोल्डर बना सकते हैं। यहाँ पर क्लिक किया प्लस पर और उसके बाद यहाँ पर फोल्डर पर गए और यहाँ लिख दिया मैंने वाटर, क्रिएट। दो फोल्डर हमारे क्रिएट हो गए। अब अगर हम चाहें कुछ और भी फोल्डर क्रिएट करना चाहें तो मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ और फोल्डर पे क्लिक करता हूँ, फैमिली क्रिएट। तीन अलग अलग फोल्डर बना लिए। इलेक्ट्रिसिटी में मैं इलेक्ट्रिसिटी के बिल रखूँगा, फैमिली में फैमिली के फोटोग्राफ्स, वाटर में मैं वाटर के बिल रखूँगा। इस तरीके से हम फोल्डर बना सकते हैं या जैसी भी हमारी रिक्वायरमेंट हो उस रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर काम कर सकते हैं। या अगर फ्यूचर में हम चाहें कि हम कोई और फोल्डर बनाना चाहें तो इसी प्लस पर क्लिक करके हम और भी फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। अब अगर हमें कोई फ़ाइल अपलोड करनी है, फ़ाइल सेव करनी है इसी google drive के अंदर, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जाएंगे, प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है फोल्डर अपलोड स्कैन। तो हम सबसे पहले अपलोड करके दिखाते हैं आपको। अपलोड पर क्लिक करते हैं तो वो ये दिखा रहा है कि हमारी ड्राइव डिवाइस के अंदर क्या-क्या फाइल है, इनमें से कौन सी फाइल हमें अपलोड करनी। तो बाय the way कोई भी फाइल मैं एक ले लेता हूँ यहाँ से कि मुझे ये फाइल अपलोड करनी। मैंने ये फाइल ले ली जेपीजी, और इसने पूछा आप अलाउ कर रहे हैं कि आपको इस ड्राइव में इस फ़ोटो को ले जाना है। मैंने कहा यस। अब देखिए वो फ़ोटो भी इसके अंदर आ चुकी है, वेटिंग फॉर वाईफाई। अभी जितना टाइम लेगा ये नेट की स्पीड के हिसाब से धीरे धीरे करके ये फाइल इसके अंदर परमानेंट सेव हो जाएगी। लेकिन ये फाइल किसी पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर नहीं सेव हुई है। अगर हमें फ़ाइल को फोल्डर के अंदर सेव करना है तो सबसे पहले हमें उस फोल्डर पे क्लिक करना है। बाय the way मैं कहता हूँ कि मेरा फैमिली का कोई या वाटर का कोई डॉक्यूमेंट है या इलेक्ट्रिसिटी का कोई डॉक्यूमेंट है, तो उस डॉक्यूमेंट हम इलेक्ट्रिसिटी के फोल्डर पे पहले क्लिक करेंगे, तब जा करके उसको वहाँ सेव करेंगे। हम इलेक्ट्रिसिटी पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर ये दिखा रहा है कि इसके अंदर अभी कुछ भी नहीं है। मैंने प्लस पे क्लिक किया, इसके बाद फिर इसने पूछा आपको क्या करना है, मैंने कहा अपलोड करना है। अपलोडिंग में इसने फिर मुझे कुछ चीज़ें दिखा दी और यहाँ से मैंने कोई भी कोई भी एक फ़ोटोग्राफ मैं ऐसे ट्रायल पे आपको करके दिखाता हूँ। ये कह रहा है one file is being uploaded, waiting for WiFi, ये एरो दिखा रहा है, तो इस पर आप चाहे तो क्लिक कर दें तो थोड़ा तेज़ी से काम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं। देखिए ये फाइल यहाँ पर अपलोड होकर आ गई है। हम नीचे वाले एरो से थोड़ा सा बैक करते हैं तो हमें दिखा रहा है वेटिंग फॉर वाईफाई, मीन अभी पुरानी फाइल हमारी अपलोड नहीं हुई है। हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर भी अपलोडिंग चालू हो गई और ये भी इसको अपलोड करके अभी शो कर देगा हमें।
तो इस तरीके से हमारी एक फ़ाइल इसके अंदर अपलोड हो गई है और इलेक्ट्रिसिटी का बिल अपलोड हो चुका है या जो भी हमने अपलोड किया है। इस तरह से जिस भी फोल्डर के अंदर हमें जो भी फाइल अपलोड करनी है वो फ़ोटो हम यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। जैसे बाय the way हमने इलेक्ट्रिसिटी वाले फोल्डर के अंदर कुछ भी अपलोड किया था, फ्यूचर में जब हम इसी ड्राइव को ओपन करते हैं तो हम इलेक्ट्रिसिटी पर क्लिक करते हैं तो वो फ़ोटोग्राफ हमें मिल जाती है। ये फ़ोटोग्राफ हमेशा के लिए इसमें सेव हो गई है। अब इस फ़ोटोग्राफ को हम क्या कर सकते हैं, हम इन तीन बिंदी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए लिख कर आ रहा है कि इस फ़ोटोग्राफ को आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। जब शेयर करेंगे तो यहाँ पर कह रहा है कि ऐड पीपल और ग्रुप, मतलब यहाँ पर जिसको भी आपको शेयर करना है उसका ईमेल एड्रेस डालना होगा और अपने आप वो फ़ोटोग्राफ यहाँ पर शेयर हो जाएगी। लेकिन जब शेयर कर रहा होगा तो उससे पहले ये हमें नीचे बिंदी में ऑप्शन दिखा रहा है। जब हम एडिटर पर क्लिक करेंगे तो हमें ये ऑप्शन देगा कि जिसको भी ये फ़ोटोग्राफ हम सेंड कर रहे हैं, क्या वो इसमें कुछ चेंजेस कर सकता है फ़ोटोग्राफ में, या अगर हमारी कोई फ़ाइल है, या कुछ वो कमेंट कर सकता है, या वो कुछ केवल देख सकता है। तो मैं ऐसा कर देता हूँ कि वो केवल इस फ़ोटोग्राफ को देख सकता है और वो कुछ नहीं कर सकता। तो आप यहाँ पर अपनी फ़ोटोग्राफ के साथ ऐसे ही चीज़ें लगा सकते हैं कि फ़ोटोग्राफ को कोई अमेंडमेंट कर सकता है, या आपकी फ़ाइल को कोई अमेंड कर सकता है, या केवल फ़ाइल को देख सकता है। तो ये ऑप्शंस आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके बाद हम वापस आते हैं, इन्हीं तीन बिंदी पर फिर हम क्लिक करते हैं, इसी फाइल पे वर्क करते हैं। ऐड टू स्टार्ट मीन अगर बार बार ये फाइल हमें खोलकर देखनी रहती है, हो सकता है इसके अंदर मैंने 2000 फाइलें स्टोर कर रखी हों, लेकिन किसी पर्टिकुलर फाइल पे हमें ज़्यादा काम रहता हो तो उसको हम ऐड टू स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे तो फाइल हमारे सामने ज़्यादा आती रहेगी, आसानी से मिल जाया करेगी हमें। उसके बाद अगर हम लिख देते हैं यहाँ पे लिंक शेयरिंग ऑफ, इस पर क्लिक करते हैं, इसका मतलब हुआ कि हमारा शेयरिंग का लिंक अब ऑन हो चुका है। और अगर हम यहाँ से लिंक को कॉपी कर लें, कॉपी लिंक पर क्लिक करते हैं तो वो लिंक हमारा मेमोरी में कॉपी हो जाएगा और इसको हम फर्दर यूज़ में ले सकते हैं। इसकी हम एक कॉपी और भी क्रिएट कर सकते हैं, मेक ए कॉपी या सेंड ए कॉपी। इस कॉपी को किसी को सेंड कर सकते हैं, या इसको अगर हम चाहें तो अपने कंप्यूटर पे या मोबाइल पे जहाँ पर चाहें, जहाँ भी हमने google drive को खोला होगा वहाँ से इसको हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर इस फाइल का नाम मुझे बदलना है तो हम रीनेम पे क्लिक कर देंगे। जो भी नाम ये दिखा रहा है मैं लिख दूंगा इसको कुछ भी, फ़ोटोज़ कुछ लिख देता हूँ, फ़ोटो वन, तो इसका नाम भी हम बाद में बदल सकते हैं। या इसका कोई शॉर्टकट क्रिएट करना चाहें तो शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हैं। इसको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव करा सकते हैं। अगर इसका हमें प्रिंट आउट निकालना है तो हम प्रिंट पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। और अगर इसको हमें हमेशा के लिए यहाँ से हटा देना है तो हम रिमूव पर क्लिक करेंगे और ये फाइल हमारी हट जाएगी हमेशा के लिए यहाँ से। हम बैक स्क्रीन पर आते हैं। अब यहाँ पर जो नीचे हमें ऑप्शंस दिख रहे हैं वो एक तो ये होम वाला ऑप्शन हो गया, एक स्टार्ट वाला, और एक ये शेयरिंग का ऑप्शन है, और एक आपके बाद उसके बाद है फाइल्स का ऑप्शन कि क्या क्या फाइलें हैं मेरे इस पूरे उसके अंदर।
तो आप देख रहे हैं इसके अंदर जितना भी हमने फोल्डर और फाइलें क्रिएट की थी वो सब इसके अंदर स्टोर्ड हैं। अब इसके बाद हम एक फोल्डर पर जाते हैं। ये फोल्डर हम पे क्लिक किया तो फोल्डर हमें दिखा रहा है। अब इसके बाद फिर से हम प्लस पे क्लिक करते हैं और आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या ऑप्शन बच गए थे। हमने फोल्डर आपको बता दिया, अपलोड भी बता दिया, गूगल डॉक और गूगल शीट और गूगल स्लाइड्स अगर इनका आप यूज़ करना चाहें फ्यूचर में तो कर सकते हैं। लेकिन एक इसके अंदर ऑप्शन है स्कैन का, अगर आप डॉक्यूमेंट को स्कैन करना चाहें तो स्कैनिंग के लिए भी हम यहाँ पर ऑप्शन, इसके अंदर स्कैनिंग का भी ऑप्शन है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, स्कैन के लिए यहाँ पर जो कैमरा बना हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हमसे पूछेगा अलाउ। जैसे हम अलाउ पे क्लिक करते हैं तो ये पूछ रहा है कैमरा आपको जो यूज़ करना है उस कैमरे का नाम बताइए। एक कैमरा मैंने यूज़ किया, वो कह रहा है कि जो भी आपको फाइल या फ़ोटोग्राफ लेनी है, मैंने एक नीचे कॉपी रखी है और इस कॉपी का मैं फ़ोटो ले रहा हूँ। और इस फ़ोटोग्राफ को लेने के बाद ये फ़ोटोग्राफ अपने आप वहाँ पर स्कैन होकर के आ जाएगी और इसके बाद हम इसको सेव कर लेंगे। नीचे सेविंग का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो वो फ़ोटोग्राफ उसका कुछ नाम आएगा और नाम को मैं यहाँ पर लिख देता हूँ और ये ग्रीन वाले सिंबल पे क्लिक करके और सेव पर क्लिक कर देंगे। तो अब आप देखेंगे कि वो फाइल भी हमारे इसी फोल्डर के अंदर, वो यहाँ पर अभी तक ये शो कर रहा है कि वेटिंग फॉर वाईफाई। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा अभी ये फाइल पूरी की पूरी हमारे इसी फोल्डर के अंदर स्टोर हो जाएगी। इसके अलावा जो ऑप्शन है इसके अंदर मैं प्लस पे फिर से क्लिक करके दिखाता हूँ आपको, गूगल डॉक्स, गूगल शीट और गूगल स्लाइड्स। वैसे तो तीन ऑप्शन इसके अंदर ऐसे हैं जिन ऑप्शंस पे ज़्यादातर अगर आप थोड़ा सा कंप्यूटर की जानकारी रखते हैं तो अच्छा रहेगा। तो लेकिन वैसे गूगल डॉक्स मैं आपको दिखा देता हूँ, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से गूगल डॉक अगर इंस्टॉल नहीं है तो सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है और उसमें हम कुछ अपना डॉक्यूमेंट वगैरह लिख सकते हैं, मतलब कुछ पेज वगैरह लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, बट उसके लिए हमें इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम यहाँ से वापस आ जाते हैं। अभी इसी तरीके से तीनों चीज़ों में से आप चाहे तो ट्रायल ले सकते हैं। गूगल डॉक्स का, गूगल शीट एक बैलेंस शीट टाइप की बनकर आ जाएगी जिसे एक्सेल की शीट बोलते हैं, वो आ जाएगी। और एक गूगल स्लाइड है जिसमें हम पावर पॉइंट के प्रेजेंटेशंस वगैरह दे सकते हैं, तो उसको भी हम अपने मोबाइल पे इंस्टॉल कर सकते हैं। बट पहले ये चीज़ इंस्टॉल होना चाहिए तभी अच्छे से काम करेगा। इसके अलावा जो ऊपर ये तीन बिंदी दिख रही हैं, इन तीन बिंदी पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर वापस हमें ये बता रहा है कि जो इलेक्ट्रिसिटी सबसे टॉप पे दिखा रहा है, मीन्स ये बोल रहा है कि आपकी जितनी दो ये दोनों फाइलें हैं ये इलेक्ट्रिसिटी फोल्डर के अंदर स्टोर्ड हैं। और प्लस इसके नीचे के ऑप्शंस मैं लगभग आपको बता चुका हूँ। अगर आपको अपनी थीम या कलर कुछ चेंज करना है तो यहाँ से चेंज कलर पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी कलर आप यहाँ से सिलेक्ट करते हैं वो कलर यहाँ से सेट हो जाएगा। वो रेड कलर मैंने सेलेक्ट किया था, तब देखिए यहाँ से सिलेक्ट होकर के आ गया। जिस कलर को मैंने रेड किया था ये कलर रेड हो गया। अगर हम फैमिली वाले फोल्डर में जाते हैं और यहाँ से जा कर के तीन बिंदी पे क्लिक करते हैं, चेंज कलर करते हैं और मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ, तो अभी देखते हैं कि जब हम वापस जाते हैं यहाँ से इस फोल्डर पे तो देखते हैं वो फोल्डर हमारा फैमिली वाला फोल्डर ग्रीन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी का रेड हो गया। जैसे अलग अलग कलर के फोल्डर हम बनाना चाहें तो बना सकते हैं।
और इस ग्रीन वाले फोल्डर पे मैं क्लिक करता हूँ तीन बिंदी पे, यहाँ पे मैं कर देता हूँ ऐड टू स्टार्ट, तो वन आइटम स्टार्ट हो गया। अब इसका मतलब ये हो कि अगर हम इसके अंदर ढेर सारी 2000 फाइलें भी हैं, लेकिन ये स्टार्ट मीन्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, जब भी हमें ज़रूरत होगी तो हम जैसे ही google drive ओपन करेंगे तो जब हम स्टार पे क्लिक करेंगे तो वो फोल्डर हमारे सामने आ जाएगा, बाकी को छोड़कर। 2000 में से भी वो फ़िल्टर करके हमें दे देगा अगर 2000 फोल्डर भी मेरे अंदर mobile के अंदर बने हुए हैं। इसके बाद ये जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है ये आपका है कंप्यूटर्स का। तो कंप्यूटर के लिए बोल रहा है कि आप यही ड्राइव अगर चाहें तो कंप्यूटर पे भी खोल सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर सिंक करना पड़ेगा। तो कह रहा है अगर कंप्यूटर से सिंक करना है तो आप कर सकते हैं यहाँ से। वापस हम अपने फोल्डर्स में आ जाते हैं और हमारे ड्राइव के अंदर ये दिखा रहा है इलेक्ट्रिसिटी और फैमिली, ये सब दिखा रहा है। अगर यहाँ पर जो ये सिक्स बिंदी दी हुई है इस पर हम क्लिक करते हैं तो देखिए ये इसका फॉर्मेट दिखने का तरीका इसका बदल जाता है, लेकिन जब यहाँ पर वापस हम क्लिक करते हैं इसी पर तो देखिए ये तरीका ऐसे लाइन वाइज आ जाता है। तो हम इसमें से जैसा हमें पसंद हो वैसा कर सकते हैं। एक चीज़ ये हो गई। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर किसी भी फोल्डर को, जैसे मैं वाटर वाला फोल्डर है इस पर क्लिक करता हूँ और मैं इस पर कर देता हूँ यहाँ से शेयर वाला ऑप्शन, ठीक है, तो जिसको मैंने पहले बताया था शेयर कर सकते हैं इसको। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी चीज़ है ये, मतलब एक तरीके से फ्री में आपको स्टोरेज का स्पेस मिल रहा है। इसमें आप घर के डॉक्यूमेंट्स या जो भी आप चाहें, जो भी डाटा आपको इंपॉर्टेंट लगता हो वो सारा का सारा डाटा आप इसके अंदर इजीली स्टोर कर सकते हैं और वो हमेशा के लिए इसमें स्टोर हो जाएगा। और 15 जीबी तक आपको फ्री है और 15 जीबी आपका इतनी आसानी से नहीं भरेगा अगर आप कोई प्रोफेशनल वर्क नहीं करते हैं। अगर आप प्रोफेशनल वर्क करते हैं तो आपको शायद हंड्रेड जी बी तक की ज़रूरत पड़े, लेकिन वैसे आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो ये टोटल फ्री है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिल सकें सबसे पहले।